हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है photosynthesis. आज हम photosynthesis का टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम फर्स्टली देखेंगे कि photosynthesis में यूज़ होने वाले कंपोनेंट्स जो हैं, जैसे carbon dioxide हुआ, वाटर हुआ, एयर हुआ, और ये सब चीज़ें क्या-क्या आवश्यक होती हैं और ये कैसे हमको पता चला कि इन इन चीज़ों की आवश्यकता होती है इन इन कंपोनेंट्स की photosynthesis में, ठीक है। तो फर्स्टली हम देखते हैं photosynthesis क्या है। Photosynthesis is a enzymatic process, ठीक है, यानी कि photosynthesis क्रिया में क्या होती है, एंजाइम जो होती है इन्वॉल्व होती है। और इसमें क्या होता है, carbon dioxide reduce into glucose. Carbon dioxide reduce होकर क्या बनाती है, ग्लूकोज बनाती है। ग्लूकोज क्या है, ग्लूकोज क्या है, एक मोनोसैकेराइड है जो कि सभी एनिमल्स एंड plants में क्या होता है, भोज्य पदार्थ के रूप में रहता है, ठीक है। plants में हम देखेंगे ग्लूकोज जो है स्टार्च के रूप में स्टोर होता है, जबकि एनिमल में ग्लाइकोजन के रूप में, ठीक है। और ये क्या है, एक इंडोथर्मिक प्रोसेस है। इंडोथर्मिक मीन्स क्या होता है, एनर्जी कहाँ से आती है, sunlight से आती है, और हाइड्रोजन कहाँ से आता है, जल से आता है। इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इंडोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं। किसको, photosynthesis को। और क्या होता है, रिडक्शन रिएक्शन इसमें पाई जाती है, ठीक है। और एक एनाबॉलिक प्रोसेस है ये, ठीक है। और इसको हम फिजियोकेमिकल प्रोसेस भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें फोटॉन यानी कि लाइट की भी आवश्यकता होती है और केमिकल्स की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। इसलिए हम photosynthesis क्या बोलते हैं, फिजियोकेमिकल प्रोसेस, ठीक है। देखते हैं पहला इस एक्सपेरिमेंट जिसको हम बोलते हैं क्या, वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, एक लीफ लेते हैं जिसको क्या करते हैं, हाफ, उसके लीफ के आधे भाग को किससे कवर करते हैं, ब्लैक पेपर से कवर कर देते हैं, ठीक है, जिससे कि उस पर प्रकाश ना पड़ने पाए। हम देखेंगे ग्रीन एरिया जो होती है, जो खुली हुई ओपन ग्रीन एरिया होती है लीफ की, उसमें क्या होता है, स्टार्च जो होता है दिखता है, ठीक है। इससे यह शो होता है कि ग्रीन एरिया ही क्या करते हैं, शो करते हैं photosynthesis. फर्स्टली तो हम लेंगे एक लीफ लेंगे, उसको आधी लीफ को हम ब्लैक पेपर से कवर कर देंगे, और जो आधी लीफ खुली हुई होती है वो क्या करती है, स्टार्च उस पर हम देखेंगे दिखने लगता है, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंट्स क्या शो करता है कि photosynthesis की क्रिया कहाँ होती है, सिर्फ ग्रीन एरिया में होती है, ठीक है। यही क्या था, पहला एक्सपेरिमेंट था वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट, ठीक है। दूसरा एक्सपेरिमेंट हम देखेंगे K O H and carbon dioxide, इसको हम हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। हम एक जार लेते हैं, उसमें के ओ एच का सोल्यूशन लेते हैं और लीफ के आधे भाग को हम उस जार पे, जार में डालते हैं। हम देखेंगे कि लीफ का जो carbon dioxide वातावरण का जो भी इसमें रहता है वो कौन एब्जॉर्ब कर लेता है, के ओ एच का सोल्यूशन एब्जॉर्ब कर लेता है। जबकि आधे भाग में जो कि बाहर है जार से, केओएच सोल्यूशन से बाहर है, उसमें स्टार्च अपीयर हो जाता है, जबकि अंदर वाले पार्ट में लीफ की स्टार्च अपीयर नहीं होता है। इससे क्या प्रूफ होता है इस एक्सपेरिमेंट से कि carbon dioxide necessary for starch synthesis, यानी कि photosynthesis की क्रिया में carbon dioxide की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ठीक है। आइए देखते हैं हम तीसरा एक्सपेरिमेंट जो कि किसने दिया था, joseph priestley ने दिया था। joseph priestley ने ए सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट दिया था, 1733 से 1804 तक इनका कार्यकाल है। हम देखेंगे 1774 ईस्वी में इन्होंने किसकी खोज की थी, oxygen को, ठीक है। oxygen की खोज किसने की थी, प्रिस्टले ने ही की थी 1774 में, ठीक है। joseph priestley का पहला एक्सपेरिमेंट देखते हैं जिसको Belzar एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, हम कैंडल लेते हैं, माइस लेते हैं, एक क्लोज जार में रख देते हैं, ठीक है। तो हम देखेंगे क्या होगा, कैंडल बुझ जाएगी और माइस की डेथ हो जाएगी, ठीक है। जब उसमें हवा का, एयर का पासेस नहीं होगा, वो can jar एकदम से बंद रहा था, तो क्या हुआ, माइस की डेथ हो गई और कैंडल क्या हो गई, बुझ गई। फिर एक एक्सपेरिमेंट हम देखेंगे, कैंडल लिए, माइस लिए जार में, लेकिन उसमें हमें क्या लिए, मिंट का प्लांट ले लिए। हम देखते हैं क्या होता है, कैंडल बंद रहती है और माइस जीवित रहता है, ठीक है। जार और इसमें हम ले लिए, जार बंद था और माइस ले लिए और कैंडल ले लिए, प्लांट हम नहीं लिए थे पहले वाले स्ट्रक्चर में, ठीक है। पहले वाले स्ट्रक्चर में हम प्लांट नहीं लिए थे, तो हमने देखा कि माइस और कैंडल बुझ गई दोनों। दूसरे में जब हमने मिंट प्लांट ले लिया तो हमने कुछ देर बाद देखा तो दोनों जीवित, मतलब माइस तो जीवित था और कैंडल क्या थी, कैंडल जल रही थी, ठीक है। इससे ये प्रूफ होता है कि ये प्रूफ होता है कि mint plant restore air which remove by burning candle, यानी कि जो कि कैंडल के जलने में एयर यूज हो जाती है उसको कौन रीस्टोर कर लेता है, ग्रीन प्लांट कर लेता है, ठीक है। Green plant save the air quality, और ये एयर क्वालिटी को क्या करता है, सेव करता है, सुरक्षित रखता है, ठीक है। हम देखते हैं दूसरा, एक हाउस नामक साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या किया, रिपीट किया क्या, प्रिस्टले के एक्सपेरिमेंट को इन डे एंड नाइट। इन्होंने रात और दिन दोनों में प्रिस्टले के इसी Belzar एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया। तो इन्होंने क्या देखा, नाइट में mint plant not produce oxygen. इसमें क्या किया, मिंट प्लांट जो था रात में oxygen नहीं प्रोड्यूस करता था, इससे देखा गया कि, कि माइस और कैंडल जो थी रात में बुझ गई। इससे यह प्रूफ होता है कि लाइट की आवश्यकता होती है photosynthesis की क्रिया में, ठीक है। जब लाइट जब तक नहीं मिलेगी, प्रकाश जब तक नहीं मिलेगा किसी प्लांट को, तो oxygen नहीं प्रोड्यूस कर पाएगा। इस प्रिस्टले के एक्सपेरिमेंट को जिन्होंने इन इंगेनहाउस ने जो रिपीट किया था, इससे यही प्रूव होता है क्या इम्पोर्टेंस ऑफ लाइट, ठीक है। पांचवा एक्सपेरिमेंट जिन्हों जिसको किसने दिया था, van sach experiment बोलते हैं। इन्होंने ऑब्जर्व किया when plant grow they produce glucose that store in form of starch. इन्होंने क्या किया, इन्होंने बताया कि जब प्लांट ग्रो करते हैं वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, ग्लूकोज प्रोड्यूस करते हैं। किसके द्वारा, photosynthesis की क्रिया द्वारा। और वो photosynthesis की क्रिया द्वारा जो ग्लूकोज एक्सेस अमाउंट में बन जाता है तो किस रूप में स्टोर होता है, स्टार्च के रूप में, ठीक है। और नोट नोट में हम पढ़ लेते हैं, plant have green chemical that present in green body that is chloroplast. इसमें इन्होंने बताया कि प्लांट जो होते हैं एक ग्रीन केमिकल कंटेनिंग कंटेन किए रहते हैं, ग्रीन बॉडी होती है जिसको क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं, ठीक है। यही किसने बताया था, van sach experiment में यही प्रूव किया गया था। छठवें में हम देखते हैं टी डब्ल्यू एंगलमैन थे जिन्होंने फाइंड आउट क्या किया था, which type of wavelength is important for photosynthesis. इन्होंने बताया था कि किस प्रकार की वेवलेंथ जो होती है photosynthesis की क्रिया में इन्वॉल्व होती है, ठीक है। इन्होंने एक ग्रीन प्लांट लिया था, ग्रीन एल्गी लिया था जिसको जार में रखा था, फिर इन्होंने प्रिज्म से होते हुए विबग्योर लाइटों को गुजारा था। इन्होंने देखा कि रेड और ब्लू लाइट में photosynthesis की क्रिया ज़्यादा आवश्यक होती है, ठीक है। तो photosynthesis are more in red and blue wavelength. तो क्या प्रूव हुआ इससे, photosynthesis की क्रिया किस रंग में ज़्यादा होती है, रेड में और ब्लू लाइट में, ठीक है। So that bacteria more attract in blue and red light. उन्होंने देखा कि ज़्यादा बैक्टीरिया कहाँ ग्रो किया, ग्रीन बैक्टीरिया, ठीक है, कहाँ ग्रो किया, ब्लू और रेड लाइट में। इससे प्रूव होता है कि रेड और ब्लू वेवलेंथ की जो भी लाइटें होती हैं उसमें photosynthesis की क्रिया एक्सेस अमाउंट में होती है, ठीक है। एक्शन स्पेक्ट्रम भी दर्शाया था, plotted the graph between oxygen and wavelength. इन्होंने देखा ब्लू लाइट में oxygen जो है ज़्यादा मात्रा में और रेड लाइट में oxygen ज़्यादा मात्रा में, यानी कि photosynthesis क्रिया ब्लू लाइट में और रेड लाइट में ज़्यादा मात्रा में हो, ठीक है। इन्होंने इसको किस में दिखाया था, chlorophyll ए में, ठीक है। आइए देखते हैं हम आज एक दूसरा एक्सपेरिमेंट, वान नील एक्सपेरिमेंट, जो कि एक वान नील क्या थे, एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे जिन्होंने बैक्टीरियल photosynthesis को बताया था। इन्होंने बताया photosynthesis की क्रिया जो होती है लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन दो होती है। पहले तो इन्होंने सबस्ट्रेट को जल से क्रिया कराया, oxygen बनी, ठीक है। और डार्क रिएक्शन में इन्होंने carbon dioxide की क्रिया सबस्ट्रेट से कराया जो कि प्रोडक्ट बना था लाइट रिएक्शन में। फिर क्या हुआ, ग्लूकोज फॉर्म हुआ। सम बैक्टीरिया हाइड्रोजन डोनर होती हैं, जो कि उसमें हाइड्रोजन कहाँ से आता है, एच टू एस से होता है। उनको ग्रीन सल्फर और पर्पल सल्फर बैक्टीरिया बोलते हैं। और मोस्टली ज़्यादातर हाइड्रोजन डोनर कौन होता है, वाटर ही होता है photosynthesis की क्रिया में, ठीक है।
Produce always by H two O when hydrogen donor is H two O, ठीक है। Use radio isotope tracer technique that confirm that oxygen always come from water. Van Niel ने रेडियो आइसोटोप ट्रेस टेक्निक अपनाया था, जिससे उन्होंने प्रूव किया था oxygen हमेशा कहाँ से आती है, वाटर से आती है, ठीक है। पहले तो फार्मूला ये था, फिर उन्होंने बैलेंस करके twelve H two plus six C O two करके ग्लूकोज बनाया था, ठीक है। Oxygen come from always water, ठीक है, ये इन्होंने दर्शाया था। हमने देखा आज क्या क्या एक्सपेरिमेंट्स ऑफ photosynthesis, यानी कि photosynthesis की क्रिया में कौन-कौन से कंपोनेंट, कौन-कौन से केमिकल्स, कौन-कौन से एंजाइम, कौन-कौन सी लाइट कैसे कैसे उपयोग में आती है, ये कैसे कैसे प्रूव हुआ, ठीक है। तो आज हमने जाना एक्सपेरिमेंट ऑफ photosynthesis, ठीक है। Thank you.